Hi guys welcome to BE BANKER स्वागत है आपका आज के क्लास में आज के वीडियो में। मैं हूं Preeti Mam और आज मैं लेकर के आ गई हूं आपके लिए एक और नई ज़बरदस्त सी वीडियो। सो, क्या होने वाली है वीडियो? वीडियो होने वाली है connectors के ऊपर, जिनको इस्तेमाल करके आप दो वाक्यों को जोड़ सकते हैं। जी हाँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं जहां आपको बड़े बड़े थोड़े Sentences बोलने की ज़रूरत पड़े, बिना connectors के आप नहीं बोल सकते। तो ये वीडियो तो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो बने रहिएगा वीडियो के एंड तक। वीडियो को कर दीजिए लाइक और सब्सक्राइब, और अगर चैनल पर नए आए हैं तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकॉन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि जब भी कोई नई क्लास आए सबसे पहले आपको पता लग जाए। आप सीधे सीधे हमसे जुड़ सकते हैं इस व्हाट्सएप नंबर के जरिए हमारी बुक्स, हमारी ई बुक्स, हमारी पेड कोर्सेज के बारे में जानने के लिए, साथ ही साथ ये वाली क्लास और इसकी ऐसे ढेरों क्लास डायरेक्टली अपने मोबाइल तक पाने के लिए। अब कैसे मिलेंगी आपके मोबाइल तक ये क्लासेस, आपको करना होगा इसके लिए व्हाट्सएप। आप कर सकते हैं हमें किसी भी सोशल मीडिया साइट्स पर फॉलो। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो। सबसे पहला शब्द जो है वो है if. If, I F, if. इसको क्या पढ़ते हैं? इफ, आई एफ, इफ पढ़ते हैं। इसका मतलब होता है अगर। इसका मतलब क्या होता है? मतलब होता है अगर। कैसे इस्तेमाल करेंगे ये जानना सबसे जरूरी है। चलिए देखें। If you can go to Delhi, अगर आप दिल्ली जा सकते हैं। If you can go to Delhi, अगर आप दिल्ली जा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ उसके बाद आपकी एक और सेंटेंस आ जाएगी जो इसको सपोर्ट करेगी, ठीक है। देखिए, अब दो वाक्यों को जब जोड़ा जाता है ना, तो वो लंबा वाक्य तैयार होता है। इसी वजह से connectors को याद करना, connectors को इस्तेमाल करना, जानना बहुत ज़रूरी है अगर सीरियस हैं अंग्रेजी बोलने को लेकर के। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला है अनलेस। अनलेस, इसको याद ऐसे रखिए, इसको पढ़ते हैं अनलेस, ठीक है, यू एन और L E double S, unless, यानी कि जब तक की। अनलेस का मतलब क्या होता है? जब तक की। अब याद रखिए एक चीज कि अनलेस जो है वो एक सिचुएशन को दिखाता है, ठीक है। You will never know unless you try. जब तक आप कोशिश नहीं करेंगे आपको पत, कभी पता नहीं चलेगा। एक सिचुएशन मतलब आपको एक बेसिकली एक सिचुएशन के तहत आपको कुछ करने के लिए प्रेरित करता है। इस तरीके के सिचुएशनल यूजेज होते हैं अनलेस के। You will never know unless you try. जब तक आप कोशिश नहीं करेंगे आपको पता नहीं चलेगा। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला है टिल। टिल का मतलब होता है तक। टिल का मतलब क्या होता है? तक। इस्तेमाल देखिए।
वेट टिल आई कम, मेरे आने तक प्रतीक्षा करें, मेरे आने तक प्रतीक्षा करें, ठीक है, उसके बाद प्रतीक्षा नहीं करनी है, मेरे आने तक मतलब मेरे आने से पहले तक प्रतीक्षा करें। वेट टिल आई कम, ठीक है। देखिए कैसे यहाँ पे इस्तेमाल हो रहा है। आपने किसी को इंतजार करने के लिए कहा, लेकिन ये नहीं बताया कब, कहाँ, कैसे। आपने जैसे ही टिल लगा दिया तो ये सारी पिक्चर क्लियर हो गई कि उसके आने तक आप प्रतीक्षा करने की बात कर रहे हैं। तो देखा कैसे एक छोटा सा शब्द ने कितना बड़ा सेंटेंस बना दिया है ना। चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला है अनटिल। जी हाँ, अगला क्या है? अनटिल। इसका मतलब होता है जब तक। अब देखिए अनटिल जो है वो आपको टाइम दिखाता है। जब भी अनटिल की आप बात कर रहे हैं तो आप किसी पर्टिकुलर टाइम स्लॉट की बात कर रहे हैं, किसी एक पर्टिकुलर सिचुएशन की आप बात नहीं कर रहे हैं, आप टाइम की बात कर रहे हैं। कैसे देखिए, you will stay here until I will call you. आप यहीं रहेंगे जब तक मैं आपको नहीं बुलाता या मैं तुम्हें नहीं बुलाऊंगा। तुम तब तक यहीं रहोगे जब तक मैं तुम्हें नहीं बुलाऊंगा। You will stay here until I will call you. अब कोई तो ऐसा वक्त होगा जब वो उसको बुलाएगा, एक घंटे बाद, दो घंटे बाद, तीन घंटे बाद, दस मिनट बाद। तो ये क्या दिखा रहा है? वक्त दिखा रहा है। वक्त का जो टाइम स्टैम्प है वो इसके पीछे छुपा हुआ है। क्लियर है? तो ये अनटिल जो है हमेशा आपको किसी एक पर्टिकुलर टाइम फ्रेम को दिखाता है, तो ऐसे ही इस्तेमाल करते हैं इसको, राइट। चलिए बढ़ते हैं आगे। As soon as, as soon as, कैसे इसका मतलब होता है देखिए, एज सून एज का मतलब होता है जैसे ही, जैसे ही या जितना जल्दी हो सके। दोनों ही मतलब दोनों ही जगहों पे ये इस्तेमाल होता है, अलग-अलग सेंटेंस के सिचुएशन के ऊपर बेस्ड ये इस्तेमाल होता है। इसका मतलब दोनों ही होता है। एज सून एज का मतलब जैसे ही भी होता है या जितना जल्दी हो सके वैसे ही, जितना जल्दी हो सके वैसे भी इस्तेमाल होता है। इस्तेमाल देखिए, come to the office as soon as possible, जितनी जल्दी हो सके कार्यालय में आ जाओ। Come to the office as soon as possible, जितनी जल्दी हो सके कार्यालय में आ जाओ। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं आगे। बिकॉज, बिकॉज का मतलब होता है क्योंकि। बिकॉज का क्या मतलब होता है? क्योंकि। कैसे इस्तेमाल देखिए, I am here because of you, मैं आपकी वजह से यहाँ हूं। यहाँ पे क्योंकि इस सेंटेंस के पीछे छुपा हुआ है। आप इसको ऐसे बोल सकते हैं ना कि मैं यहाँ हूं क्योंकि आप यहाँ हैं, लेकिन हमने इस सेंटेंस को बोलने में सुविधाजनक बनाने के लिए क्या हमने हम लोग बोलते हैं कि मैं आपकी वजह से यहाँ हूं। क्योंकि क्या दिखाता है? किसी कारण को दिखाता है, किसी रीजन को दिखाता है। आपकी वजह से, यानी कि सामने वाले के वजह से, उस, उस कारण से आप वहां पे हैं।
है ना? तो यहाँ पे क्योंकि क्या है, छुपा हुआ है, सो, इसी वजह से सेंटेंस में हुआ है use because. I am here because of you. Clear है? चलिए बढ़े आगे। दैट, दैट का तीन मतलब होता है, एक उस, दूसरा की, तीसरा वह। तीनों ही इस्तेमाल इंपॉर्टेंट है। दैट का ये तीन मतलब होता है। चलिए इस्तेमाल देखें। सी दैट बर्ड, उस पक्षी को देखो। सी दैट बर्ड, उस पक्षी को देखो। बर्ड का मतलब पक्षी, सी का मतलब देखो। सी दैट बर्ड, क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं आगे। So that, so that, so that का मतलब इसलिए कि या ताकि। सो दैट का मतलब इसलिए कि या ताकि। I am here so that you can go to the market. मैं यहाँ हूं ताकि आप बाजार जा सकें। I am here so that you can go to the market. मैं यहाँ हूं ताकि आप बाजार जा सकें। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला है एज लॉन्ग एज। अगला क्या है? एज लॉन्ग एज, यानी कि जब तक या जितनी देर तक, दोनों ही जगहों पर इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। एज लॉन्ग एज इसका मतलब जब तक या जितनी देर तक। इस्तेमाल देखिए। You will get success as long as you try. जब तक आप कोशिश, कोशिश करेंगे आपको सफलता मिलेगी। You will get success as long as you try. जब तक आप कोशिश करेंगे आपको सफलता मिलेगी। चलिए बढ़ते हैं आगे। स्टिल, स्टिल का मतलब होता है फिर भी या अब भी। स्टिल का क्या मतलब होता है? फिर भी या अब भी। इस्तेमाल देखिए। ही इज स्टिल हियर, वह अब भी यहाँ है। ही इज स्टिल हियर, वह अब भी यहाँ है, मतलब वो गया नहीं है, वो अभी भी यहीं है। He is still here. Then, then का मतलब होता है फिर, तब या तो, ये तीनों मतलब होता है। टी एच ई एन वाला देन. क्लियर? दो तरह के देन होते हैं, दैन और then. T H A N वाला देन और टी एच ई एन वाला देन. फिर, तब या तो। इस्तेमाल देखिए। आई वॉज हैप्पी देन, मैं तब खुश था। आई वॉज हैप्पी देन, मैं तब खुश था, मतलब आप पास्ट की बात कर रहे हैं, मतलब कभी एक टाइम की आप बात कर रहे हैं जब आप खुश थे। आई वॉज हैप्पी देन, मैं तब खुश था। नेवरदलेस यानी कि फिर भी।
नेवरदलेस यानी कि फिर भी। इस्तेमाल देखिए, I am feeling ill, nevertheless I will go to work. मैं बीमार महसूस कर रहा हूँ, फिर भी मैं काम पर जाऊंगा। नेवरदलेस एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग कनेक्टर है, आप इस और स्टैंडर्ड भी है। आप इसको अगर अपने लैंग्वेज में इस्तेमाल करते हैं तो डेफिनेटली आपकी लैंग्वेज जो है बहुत अच्छी लगने वाली है। I am feeling ill, nevertheless I will go to work. मैं बीमार महसूस कर रहा हूँ, फिर भी मैं काम पर जाऊंगा। ऑल दो यानी कि हालांकि, ऑल दो यानी कि हालांकि। चलिए इस्तेमाल देखिए। ऑल दो I know him, हालांकि मैं उसे जानता हूँ। ऑल दो I know him, हालांकि मैं उसे जानता हूँ। चलिए बढ़ते हैं आगे। ननदलेस यानी कि बहरहाल या इसके बावजूद। ननदलेस यानी कि बहरहाल या इसके बावजूद, थोड़ी आसान भाषा में इसके बावजूद। कैसे इस्तेमाल करेंगे सेंटेंस में देखिए। Your results are not good, nonetheless they are better than the last time. आपके परिणाम अच्छे नहीं हैं, बहरहाल पिछली बार से बेहतर है। मतलब आप एक करंट सिचुएशन को पिछले किसी सिचुएशन से कंपेयर करते हैं। जब आप कंपैरिजन करते हैं तो आप ननदलेस का इस्तेमाल करते हैं, अभी का सिचुएशन और इसके पहले का situation. Clear? Your results are not good, मतलब यहां से आपको क्या समझ में आ रहा है इस लाइन से कि आपके परिणाम जो है, आपके रिजल्ट्स जो है वो अच्छे नहीं हैं। ननदलेस फिर भी they are better than the last time, पिछली बार से बेहतर है। इस बार तो अच्छे नहीं है लेकिन पिछली बार से बेहतर है। Clear? Your results are not good, nonetheless they are better than the last time. Clear? So that, अब देखिए सो के बाद ये डॉटेड लाइंस जो किसी एक चीज पे जोर डालने को सिंबलाइज करते हैं, ठीक है। सो that यानी कि इतना कि, ये इस, इस वर्ड का यूज तब होता है जब आप किसी को बहुत गुस्से में कुछ बोलना चाहते हैं, ठीक है। कैसे देखिए, so that you can not even think, इतना कि तुम सोच भी ना सको। बेसिकली सो that, यहाँ पे सो के बाद एक हल्का सा पॉज है, हल्का सा ठहराव है, उसके बाद दैट है। मतलब आप किसी को, आप बहुत ज़्यादा या तो गुस्से में हैं या तो खुशी में हैं या बहुत ज़्यादा दुख हो रहा है किसी बात का आपको, तब आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। So that you can not even think, मतलब इतना कि तुम सोच भी नहीं सके, है ना। इस तरीके के सिचुएशन में सो that, मतलब सो के बाद एक हल्का सा पॉज, सो that. Clear है? ऐसे इसका इस्तेमाल होता है।
सो यस गाइज, ये थी आज की वीडियो। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। सारे के सारे शब्दों को याद कर लीजिए, इनसे सेंटेंस बना बना करके practice करिए, तभी जाकर के अंग्रेजी अच्छी हो पाएगी। और वीडियो को लाइक और शेयर तो करना बनता ही है, वीडियो तो अच्छी है ही, तो लाइक, लाइक और शेयर भी कर दीजिए। इसके साथ ही अगर आपने अभी तक हमारी साढ़े छः घंटे में अंग्रेजी बोले कि फ्री spoken English की कोर्स नहीं देखी है तो किस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं, जल्दी से व्हाट्सएप करिए, इसको अपने फ़ोन पे मंगवा लीजिए। साथ ही साथ इसी कोर्स के ऊपर बेस्ड ई बुक की फ्री सैंपल भी आपको मिल सकती है। ये कैसे मिलेगी, व्हाट्सएप करिए, पता करिए। इसके साथ ही अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं हमारे premium WhatsApp spoken English course पे, तो इसकी इंक्वायरी आप इस नंबर पे कर सकते हैं कि भाई कब से बैच शुरू हो रही है, कितने महीनों की कोर्स है, कैसे होमवर्क चेक होगा, आपको कैसे होमवर्क करके भेजना है, ये सारी डिटेल्स आपको व्हाट्सएप पे बता दी जाएंगी। साथ ही साथ ये हमारा बेसिक English grammar कोर्स। अगर आपको लगता है कि आपका ग्रामर उतना स्ट्रांग नहीं है और आपको ग्रामर अपना स्ट्रांग करना है क्योंकि भाई एग्जाम्स की तैयारी भी तो करनी है, तो ये कोर्स बिल्कुल आपके लिए है। इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पे कर सकते हैं। इसमें आपके ग्रामर के बेसिक्स को बहुत अच्छे से क्लियर कर दिया जाता है, यानी कि नींव बड़ी अच्छी डाल दी जाती है ताकि आप एडवांस ग्रामर के लिए तैयार हो जाएं। साथ ही साथ ये है basic English grammar for kids. बच्चों को ग्रामर सिखाना बच्चों का खेल नहीं होता, लेकिन अब आसान है क्योंकि अब खेल खेल में बच्चे सीख जाएंगे ग्रामर, उनको जो है आगे जाके कभी तकलीफ होने नहीं वाली है English grammar में। इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पे कर सकते हैं। ये है favourite most English grammar and writing for school. अगर आप स्कूल गोअर हैं या आपके बच्चे स्कूल जाते हैं, so English grammar and writing for school बिल्कुल आपके लिए है। इसमें बच्चों की दो सबसे बड़ी सरदर्द यानी कि ग्रामर और राइटिंग, ये दोनों डील कराई जाती हैं। आप किसी भी क्लास में हो, आपके क्लास के ग्रामर और राइटिंग सेक्शन, राइटिंग सेक्शन से मेरा मतलब है application writing, email writing, advertisement writing, report writing, message writing, notice writing, debate writing, speech writing, ये सारी चीज़ की इसमें कराई जाती है। साथ ही साथ कैसे अंग्रेजी में राइटिंग सेक्शन में फुल में फुल मार्क्स स्कोर किए जाते हैं ये भी बताया जाता है। इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पे कर सकते हैं। और ये है प्रीमियम कॉम्पिटिटिव English कोर्स जो वाकई सीरियस एस्पिरेंट्स के लिए है। अगर आप वाकई एक सीरियस एस्पिरेंट हैं और आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें अंग्रेजी पूछी जाती है, सो ये कोर्स बिल्कुल आपके लिए है। इसमें आपकी अंग्रेजी की पूरी सिलेबस कवर कराई जाती है, चाहे वो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन हो, चाहे वो vocabulary हो, चाहे ग्रामर हो, चाहे एडवांस लेवल के ग्रामर हो, चाहे आपके एडवांस लेवल के क्वेश्चंस हो, ये सारी इसमें डील कराई जाती है। इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पे कर सकते हैं। इंक्वायरी करते वक्त ध्यान रखें कि कोर्स का नाम लिख के इंक्वायरी भेजें ताकि हमारे प्रतिनिधि आप तक सही समय पर सही जानकारी पहुंचा पाएं। जानकारी मिलने में लगभग 12 से 48 घंटों का वक्त लग जाता है, तो इसके लिए प्रतीक्षा करें। अगर आपने मैसेज कर दिया है तो आपको रिप्लाई जरूर मिलेगा, इसके लिए निश्चिंत रहें। So yes guys, that's it for today. Thank you so much for watching. Be with BE BANKER, empowering lives through knowledge. Thank you so much for watching. Stay tuned to BE BANKER.